तो दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए phenomenal guruji को, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello and welcome friends, you watching phenomenal Guruji channel. दोस्तों यहाँ क्वालकॉम की तरफ से काफ़ी बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। क्वालकॉम ने अपना एक नया प्रोसेसर लॉन्च कर दिया है। दोस्तों ये एक 5G प्रोसेसर है जो है क्वालकॉम का snapdragon का 7 Series वाला प्रोसेसर। तो आज के इस वीडियो में आपको कंप्लीट डिटेल बताने वाले हैं, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर क्वालकॉम की तरफ से जो अपडेट निकल के आ रही है, क्वालकॉम ने 750G का अनाउंसमेंट कर दिया है। दोस्तों ये जो प्रोसेसर है 5G बेस्ड प्रोसेसर है, एट एन एम पर बेस्ड है दोस्तों। तो काफ़ी यहाँ पर बैटरी कंज्यूम कम होगा इस प्रोसेसर के अंदर और ये एक 5G प्रोसेसर है जो कि काफ़ी हाई बैंड को सपोर्ट करता है। इसके अलावा हम आपको बता देते हैं इसमें और भी बहुत सारे फीचर देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों बात करें जीपीयू की, तो यहाँ पर आपको मिलता है एड्रीनो का 619 का जीपीयू जो काफ़ी ज़्यादा ग्राफिक्स को रेंडर करने में हेल्प करता है। तो यहाँ पर आप अच्छा परफॉर्मेंस देख पाएंगे और यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छे जो HDR का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है और आप यहाँ पर HDR gaming भी कर पाएंगे। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों, इसमें आपको मिलता है क्रायो 570 CPU क्लॉक्ड और ये 2.2 गीगाहर्ट्ज़ बेस्ड है दोस्तों। और इसके अलावा हम आपको बता देते हैं ये जो इसमें आपको मिलता है फिफ्थ जनरेशन की Qualcomm AI engine technology, जो आपको काफ़ी best camera, smart camera, smart video feature, voice translation. इसके अलावा आपको मिलता है AI बेस्ड इमेजिंग और AI इन्हांस्ड गेमिंग एक्सपीरियंस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों बात करें, इसमें आपको कैमरा का जो है काफ़ी अच्छा सपोर्ट मिल जाता है। जैसे कि हम आपको बता देते हैं, इसमें आपको मिलता है बत्तीस मेगापिक्सल प्लस सोलह मेगापिक्सल का डुअल कैमरा सपोर्ट। और यहाँ पर आपको बात करते हैं, आपको यहाँ पर बहुत सारे वीडियो के जो मोड है देखने को मिल जाते हैं और ये फोर के HDR भी सपोर्ट करता है दोस्तों और बुके वीडियो भी सपोर्ट करता है। ये काफ़ी अच्छी बात।
दोस्तों डिस्प्ले सपोर्ट की बात करें तो इसमें आपको फुल एच डी पर 120 हर्ट्ज़ और क्यू एच डी पर 60 हर्ट्ज़ का सपोर्ट देखने को भी मिल जाता है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, इसमें आपको काफ़ी अच्छा डिस्प्ले सपोर्ट मिलता है।
और यहाँ पर बात करें दोस्तों, ये जो इसमें आपको और भी फीचर देखने को मिलते हैं, जैसे इंडिया का नेविक्स लोकेशन सिस्टम जो है सपोर्ट करता है। इसके अलावा जीपीएस और भी यहाँ पर आपको और भी सिस्टम सपोर्ट देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करें ये कौन से स्मार्टफोन पे आ सकता है, तो दोस्तों यहाँ पर पता लग रहा है कि Xiaomi के फ़ोन्स में देखने को मिल सकता है दोस्तों। आने वाले समय पे 5G स्मार्टफोन जो लॉन्च होंगे उसमें आपको ये 5G प्रोसेसर देखने को मिल सकता है और काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दोस्तों देने वाला है। और ये snapdragon का बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है दोस्तों, जो कि आपको 7 Series में देखने को मिल जाता है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।